Hello students, lesson number one units and measurement के आज के पार्ट में हम देखने वाले हैं errors in measurements. Last lecture में हमने what are the uses of dimensional analysis ये देखे, देखा था। डायमेंशंस के क्या यूजेस है, थ्री यूजेस हमने देखे थे, उसको कंप्लीट किया था। आज हम देखने वाले हैं एरर्स इन मेजरमेंट्स। तो एरर्स इन मेजरमेंट, अब मेजरमेंट करते समय कोई भी फिजिकल क्वांटिटी को अगर हमको मेजर करना है, सपोज लेंथ है, मास है या टाइम है या एनी अदर फिजिकल क्वांटिटी, उसको अगर मेजर करना है तो while measuring that quantity there are some errors. अगर एरर्स आ सकती है ना, मेजर करते समय कुछ एरर्स आ सकती है, तो हम आज उसके टाइप्स भी देखने वाले हैं और वो एरर्स को कैसे मिनिमाइज़ किया जा सकता है या एलिमिनेट भी किया जा सकता है क्या, वो भी हम आज देखने वाले हैं। तो एरर्स के, एरर्स से रिलेटेड एक वर्ड है, it is known as accuracy. Accuracy यानी अगर हम यानी एक्यूरेट, अगर यानी परफेक्टली अगर हमारा लिया हुआ रीडिंग जो है वो अगर राइट है, सपोज गिवन uh, जो रीडिंग है, अब हमारे हमको अगर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को मेजर करना है and we know that the value, standard value of acceleration due to gravity it is 9.8 metre per second square, but when we measure that quantity and we get the result near about 9.8 या it is actually 9.8, then we say that our reading is accurate. यानी रीडिंग एक्यूरेट कब कहा जा सकता है, that is we say that accuracy क्या है, तो एक्यूरेसी है it is the, it is how close a measurement is to the actual value of that quantity. यानी अपना जो मेजरमेंट है वो एक्चुअल uh, जो वैल्यू है क्वांटिटी की उसके कितने पास है या उसके इतना ही है कि नहीं, यानी it is known as accuracy. उसको क्या कहते हैं, एक्यूरेसी कहते हैं। ठीक है, आज हमको यही एक्यूरेसी पहले देखना है, फिर प्रेसिजन करके देखना है, फिर उसके बाद में what are the types of errors है और उसको कैसे एरर को मिनिमाइज किया जा सकता है या एलिमिनेट किया जा सकता है, उसको भी हमको देखना है। तो चलो पहला तो टर्म देखने वाले हैं हम एक्यूरेसी का। तो एक्यूरेसी में हमको, जैसे मैंने अभी बोला कि एक्यूरेसी क्या है, accuracy is how close a measurement is to actual value of that quantity. यानी हमको मालूम है कि ये आपको बताया गया है कि ये क्लोथ जो है फाइव मीटर का क्लोथ आपको मेजर करना है, ठीक है, और फाइव मीटर आप मेजर कर रहे हो और मेजर करने के बाद में अगर किसी ने फिर से उसको रीमेजर किया और वो फाइव मीटर के पास ही उसकी वैल्यू निकली है या एग्जैक्ट फाइव मीटर निकली है, तो सामने वाला आपको कहेगा कि आपने एक्यूरेट उसको फाइव मीटर का, फाइव मीटर लेंथ का क्लोथ दिया है। ओके, तो this is known as accuracy. Accuracy is close how close a measurement is to the actual value of the quantity. ठीक है, समझ में आया एक्यूरेसी। अब प्रिसीजन क्या है, अब आपको दिखाई दे रहा है सेकेंड टर्म है हमारी प्रिसीजन की। अब प्रिसीजन ये डिवाइस के लिए है कि एक आधा डिवाइस कंसिस्टेंटली कैसे एक्यूरेट जो आइडेंटिकल वैल्यू रिकॉर्ड करता है, तो उसको बोलते हैं प्रिसीजन। तो प्रिसीजन क्या है? Precision is a measure of how consistently a device records nearly identical values, that is reproducible results. यानी कैसा वो कंसिस्टेंटली वही आपको रिकॉर्ड, यानी ऐसा रिकॉर्ड कर रहा है कि आपको नियरली आइडेंटिकल आइडेंटिकल वैल्यू मिल रही है। ठीक है, तो अब इसके लिए मैं एक एग्जांपल देना चाहूँगी आपको कि सपोज एक लैब में एक स्केल है, ठीक है, और वो मेजर कर रहा है मास ऑफ द ऑब्जेक्ट। एक स्केल है ना, वेइंग स्केल है, वो मेजर कर रहा है मास ऑफ द ऑब्जेक्ट और कंसिस्टेंटली वो मेजर कर रहा है 500 ग्राम से ऊपर ही मेजर कर रहा है एक्चुअल मास से। ठीक है, जो कुछ उसका एक्चुअल मास है उससे 500 ग्राम ज़्यादा ही वो मेजर कर रहा है। ऐसा अगर एक वेइंग स्केल है आपके लैब में सपोज करो, और वो क्या कर रहा है कि मास, एक आधा ऑब्जेक्ट का आपको मास रिकॉर्ड करना है, तो ये वो वेइंग के स्केल क्या कर रहा है कि कंसिस्टेंटली वो मेजर कर रहा है 500 gram more than the actual mass. ठीक है, तो इसमें आपको अब ये क्या हो रहा है, यानी स्केल स्केल को क्या बोलेंगे फिर, ये एक्यूरेट तो है ही नहीं, ठीक है, एक्यूरेट नहीं है, तो ये क्या है, इट क्योंकि वो कंसिस्टेंटली मास को ज़्यादा दिखा रहा है और 500 ग्राम 500 ग्राम ज़्यादा ही दिखा रहा है। कोई भी मास रखो उसका जो एक्चुअल वैल्यू है तो उससे वो 500 ग्राम ज़्यादा ही वेट बता रहा है। ठीक है, तो यानी ये क्या है, कंसिस्टेंटली वो मोर बता रहा है वैल्यू, बट उसके इसमें कंसिस्टेंसी क्या है कि वो 500 ग्राम ज़्यादा वेट आपको बता रहा है। ठीक है, तो this scale is precise, उसको क्या बोलते हैं हम, precise, but it is not accurate, that scale is not accurate but it is precise. Okay, precise समझ में आया क्या है तो? तो precision measures how consistently a device records the same answer, वही answer even though it displays the wrong value, यानी वही आंसर वो कंसिस्टेंटली दिखा रहा है। यानी आप कोई भी चीज़ डालो 500 ग्राम वो ज़्यादा ही दिखा रहा है ना, तो कुछ भी डालो तो उस उससे वो 500 ग्राम वेट ज़्यादा ही दिखा रहा है। तो यानी हम क्या बोल सकते हैं, precision measures how consistently a device records the same answer, वो सेम आंसर वही रिकॉर्ड कर रहा है, 500 ग्राम ज़्यादा ही वो रिकॉर्ड कर रहा है, पर आंसर is same, यानी every time it records 500 gram more the mass, more mass वो 500 ग्राम मोर मास ही रिकॉर्ड कर रहा है। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं this scale is precise. Okay, समझ में आया स्केल प्रिसाइज कैसे बोलते हैं, प्रिसाइज यानी क्या है तो ओके, तो अब हम देखेंगे प्रिसाइज प्रिसीजन आपको समझ में आया ना। अब हम देखेंगे आगे कि जो एरर्स है तो एरर्स क्या है, what are the errors, what are the type of errors, वो भी हम देखने वाले हैं कि जो फॉल्टी मेजरमेंट है, कोई भी एरर्स है ना क्या, जो हम मेजर कर रहे हैं अगर वो गलत मेजर कर रहे हैं तो उसको क्या बोलेंगे हम, it is known as errors. उसमें क्या आती है, एरर्स आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वही डेफिनेशन दिखाई दे रही है, faulty measurements of physical quantity can lead to errors. अब फॉल्टी मेजरमेंट यानी कैसे हो सकता है, आपको आपकी गलती हो, ठीक है, हो सकता है कुछ वहाँ पे वोल्टेज फ्लक्चुएशन हो सकता है, या हो सकता है कि आप, आप जो डिवाइस यूज़ कर रहे हो, जैसे स्टॉप वॉच यूज़ कर रहे हो वहाँ पे, तो वो कुछ गलत हो जाए, ठीक है, उसका सेटिंग गलत है, कोई भी डिवाइस का सेटिंग गलत है, यानी due to all reasons, because of any reason, इन कोई भी रीज़न हो सकता है, आपकी गलती हो, डिवाइस की गलती हो, या कुछ लैब में सपोज करो वोल्टेज फ्लक्चुएशन हो, बाहर कुछ प्रेशर चेंजेस आ गए हो, तो these are the causes of arising errors. ये एरर्स अराइज होने के कॉजेस है, ठीक है। तो these errors can be divided into two categories. दो कैटेगरीज में उसको डिवाइड करते हैं। First one is known as systematic errors and second one is known as random errors. Two types categories में उसको क्लासीफाई करेंगे। First one is known as systematic errors and second one is known as random error. Systematic errors के अगेन थ्री टाइप्स है, वो भी हमको देखने हैं। कौन से थ्री टाइप्स है देखो, ये सिस्टमेटिक एरर क्या है और उसके थ्री टाइप्स है, वो भी हमको देखने वाले हैं, हम देखने वाले हैं। तो सिस्टमेटिक एरर क्या है उसको पहले देखेंगे कि systematic errors are errors that are not determined by chance, यानी बाय चांस नहीं आते हैं, but are introduce by an inaccuracy, ठीक है। अब इनएक्यूरेसी किसकी वजह से है, एक तो आपका ऑब्जर्वेशन गलत है, या आप जो मेजरमेंट प्रोसेस कर रहे हैं वो गलत है, या आपका डिवाइस गलत है, ठीक है। तो ये जो ये जो है, ये जो अभी मैंने बताया कि आप अगर जो ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं वो गलत है, या आप कुछ डिवाइस यूज़ कर रहा है वो वो गलत रीडिंग दे रहा है, या कुछ वोल्टेज फ्लक्चुएशन हो रहा है, या कुछ और हो रहा है, यानी प्रेशर चेंज हो रहा है, तो जो एरर्स आती है that errors are known as systematic errors, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे systematic errors are errors that are not determined by chance, by chance नहीं आती है, but are introduce by an inaccuracy. Inaccuracy यानी आप प्रॉपरली मेजर नहीं कर रहे हो, कुछ तो भी वहाँ पे प्रॉपरली मेजर नहीं हो रहा है, कुछ तो भी वहाँ पे रीज़न है, ठीक है। इन्वॉल्विंग आइदर द ऑब्जर्वेशन और मेजरमेंट प्रोसेस, एक तो ऑब्जर्वेशन में हो सकता है वहाँ पे, या मेजरमेंट प्रोसेस में भी प्रॉब्लम हो सकता है, inherent inherent to the system, ठीक है। समझ में आया सिस्टमेटिक एरर क्या है? तो उसके बाद में हम देखेंगे कि what are the types of errors. What are the types of errors, तो वो उसको देखेंगे टाइप्स ऑफ एरर्स। तो सिस्टमेटिक एरर्स के क्या टाइप है उसको देखेंगे। The sources of systematic errors are as follows. First one is instrumental error. पहली एरर कौन सी है? Instrumental error. Second one is known as error due to imperfection in experimental technique. ठीक है, this is the second reason, second type of systematic error. First type है instrumental error, second one is error due to imperfection in experimental technique, and third one is personal error. Okay, these are the three types of systematic errors. ठीक है, वन बाय वन एक एक टाइप को हम देखेंगे। पहले वाला टाइप देखेंगे इंस्ट्रूमेंटल एरर। इंस्ट्रूमेंटल एरर यानी क्या है उसको देखेंगे। तो ये जो एरर है, अब नाम से ही आपको पता चल रहा है कि इंस्ट्रूमेंटल एरर यानी it is arises due to the defective instrument. अब क्या डिफेक्टिव इंस्ट्रूमेंट यानी क्या है कि जो कैलिब्रेशन है, जिसको उसको सेटिंग किया है वो डिफेक्टिव है, यानी वो अच्छा नहीं है, उसमें सेटिंग जो है वो बराबर नहीं है। So we say that this type of instrument, this type of error arises due to the defective calibration of an instrument. ठीक है, अगर यहाँ पे मैं एग्जांपल दे सकती हूँ आपको कि सपोज़ हम लैब में करंट मेजर करने के लिए एमीटर को यूज़ करते हैं और ये है ammeter. Ammeter is use to measure the current. Current के लिए हम क्या यूज़ करते हैं मेजर करने के लिए एमीटर यूज़ किया जाता है और यहाँ पे एमीटर का ज़ीरो रहता है। ठीक है, और ये हमारा जो ये है पॉइंटर है, अगर ये प्रॉपरली ज़ीरो पहले से ही नहीं दिखा रहा है, अगर ये एमीटर का ज़ीरो ये जो थोड़ा सा ऐसे दिखा रहा है, तो there is an error in the measurement of the current. ठीक है, वैसे अब यहाँ पे हम थर्मोमीटर का एग्जांपल लेंगे कि अगर थर्मोमीटर ये है वो अच्छे से दिखाना दिखा नहीं रहा है, वन डिग्री के लिए वो zero point ninety nine degree दिखा रहा है, अगर एक्चुअली है वन डिग्री बट वो दिखा रहा है zero point ninety nine degree. The temperature measured by such thermometer will differ from its value by a constant amount. ठीक है, यानी एक डिग्री दिखाने की वजह से वो बगैर वो 0.99 डिग्री दिखा रहा है, तो हरदम टेम्परेचर मेजर करते समय उसमें ये डिफरेंस आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हम पढ़ते हैं फर्स्ट नंबर का point, it arises due to defective calibration of an instrument. This is the first इंस्ट्रूमेंटल एरर यानी क्या है? It arises due to defective calibration of an instrument. और एग्जाम्पल क्या है उसके? If a thermometer is not graduated properly, that is 1 degree on the thermometer actually corresponds to 0.99 degree. एक डिग्री दिखा रहा है उसका 0.99 डिग्री, तो temperature measured by such a thermometer will differ from its value by a constant amount. यानी जो एक्चुअल वैल्यू है उससे वो डिफर दिखाई देगा, यानी उतना वो वैल्यू कम दिखा रहा है ना, 0.99 डिग्री दिखा रहा है 1 डिग्री की वजह से, 1 डिग्री की जगह वो दिखा रहा है 0.99 डिग्री, यानी इतना difference her time while measuring the temperature आने वाला है। ओके, समझ में आया? तो this is known as instrumental error which is arises due to the defective calibration of an instrument. जो डिफेक्टिव कैलिब्रेशन हो रहा है इंस्ट्रूमेंट का, उसके, उसके वजह से ये इंस्ट्रूमेंटल एरर अराइज हो रही है। ठीक है, सेकेंड टाइप की तरफ जाएँगे। सेकंड टाइप है error due to imperfection in experimental technique. अब क्या है imperfection in experimental technique, error due to the imperfection यानी क्या है? तो अगर ये एरर जो है वो अगर सेटिंग डिफेक्टिव आपने लगाई है, अच्छे से आपने सेट ही नहीं किया है, तो ये अराइज होती है। This type of error is arises due to the imperfection in experimental technique. यानी जो कुछ आप एक्सपेरिमेंट करते समय सेटअप लगाओगे, अगर वो डिफेक्टिव सेटिंग है, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट का सेटिंग ही डिफेक्टिव है। जैसे मैंने अभी कुछ इसमें बोला था कि जैसे हम अगर मेजर कर रहे हैं टाइम, और टाइम मेजर के लिए करने के लिए हम स्टॉप वॉच यूज़ कर रहे हैं, और स्टॉप वॉच हमने स्टार्ट करना चाहिए ज़ीरो से, और हम स्टार्ट कर रहे हैं टू से, ठीक है, यहाँ पे टू है, वहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, तो ये इतना टाइम जो है डिफरेंस हर टाइम आने वाला है। ठीक है, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि जो प्रॉपर इसका सेटिंग करना पड़ेगा, यानी ज़ीरो को बराबर ज़ीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो errors due to imperfection in experimental technique समझ में आया। The errors which occur due to defective setting, अगर सेटिंग आपका अच्छा नहीं है एक्सपेरिमेंट इंस्ट्रूमेंट का, तो ये एरर आती है। तो देखो मैं पढ़ती हूँ फर्स्ट नंबर का point, the errors which occur due to defective setting of an any instrument is called error due to imperfection in experimental technique. Okay, तो एग्जाम्पल क्या है, the measure the volume of a liquid in a graduated tube will be inaccurate if the tube is not held vertically. अगर आपको एक आधे लिक्विड का वॉल्यूम यूज़ मेजर करना है और वो लिक्विड लिया है आपने एक ट्यूब में, अगर वो ट्यूब को आपने सीधा वर्टिकली रखा ही नहीं है अच्छे से, उसमें मार्किंग है, वो ट्यूब पे मार्किंग है, और आपने वो ट्यूब अगर अच्छे से वर्टिकली रखा ही नहीं है तो वो एक्यूरेट मेजरमेंट नहीं दिखाएगा। ठीक है, यानी सेटिंग कैसा चाहिए, एक्यूरेट चाहिए, तो ही ये एरर जो है वो एलिमिनेट हो सकती है। ओके, सेकंड टाइप समझ में आया। अब थर्ड टाइप के तरफ जाएँगे। थर्ड टाइप है पर्सनल एरर का। नाम पर से आपको पता चल रहा है कि this error is introduce due to the जो पर्सन है, जो एक्सपेरिमेंट कर रहा है, जो रीडिंग ले रहा है, उसके वजह से आ सकता है कि अगर उसका कंसंट्रेशन नहीं है या वो लेते समय कुछ गलती कर रहा है तो उसके वजह से ये एरर आने वाली है। ठीक है, तो हम पढ़ेंगे फर्स्ट नंबर का point, the errors introduce due to fault of an observer. Observer के फॉल्ट की वजह से आ रहा है while taking readings are called personal errors. Easy है, आप पर्सनल एरर पर से ही लिख सकते हो कि ऐसी एरर है कि जो किसकी वजह से आ रही है, जो ऑब्जर्वर है रीडिंग लेते समय गलती कर रहा है उसके वजह से आ रही है ना, तो इसीलिए हम बोलेंगे the errors introduce due to a fault of an observer while taking readings are called personal error. ठीक है, अब एग्जाम्पल क्या है, अगर हमको कुछ मेजर करना है, अगर हमको माइक्रोस्कोप का रीडिंग मेजर करना है, सपोज करो माइक्रोस्कोप है और रीडिंग मेजर करना है और यहाँ पे माइक्रोस्कोप की स्केल है, यहाँ पे स्केल है, ठीक है, और पॉइंटर दिखा रहा है ये आपका रीडिंग, ये है आपका रीडिंग पॉइंटर दिखा रहा है, पर आप अगर साइड से उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं, ये साइड से ऑब्जर्व कर रहे हैं, ये साइड से ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो आपको वो एक्यूरेट नहीं दिखाई देगा। आप अगर बीच से बराबर उसके सामने से उसको ऑब्जर्व करोगे तो ही आपको अच्छे से वो दिखाई देगा और आप परफेक्ट या एक्यूरेट रीडिंग रिकॉर्ड कर सकते हो। ठीक है, तो हम ये एग्जाम्पल अब जो लिखा हुआ एग्जाम्पल पढ़ेंगे। For example, while measuring the length of an object with a ruler, it is necessary to look at the ruler from directly above. यानी आपको अगर रूलर से कोई किसी भी सपोज ये ऑब्जेक्ट है आपका और आपको इसको मेजर करना है तो ये रूलर को आप ऊपर से बराबर ऊपर से देखना चाहिए, साइड से नहीं देखना चाहिए। ठीक है, if the observer looks at it, looks at its from an angle, ये डबल हो गया, from an angle the measured length will be wrong due to parallax. अगर पैरेलैक्स यानी आप दूर से यानी बाजू से उसको देखेंगे तो वो जो लेंथ है वो गलत रिकॉर्ड होगी। ओके, समझ में आया? यानी this is the fault of an observer. ये एरर किसकी वजह से आ रही है? ऑब्जर्वर के फॉल्ट की वजह से आ रही है। ठीक है, समझ में आया? तो ये हो गई हमारी पूरी सिस्टमेटिक एरर्स के थ्री टाइप्स हो गए। कौन से कौन से देखे? Instrumental error, error due to imperfection in experimental technique and personal error. ये हमने थ्री टाइप्स ऑफ एरर्स देखे। अब सेकंड जो टाइप है रैंडम एरर्स, उसका वो देखें देखने वाले हैं कि ये जो एरर है ये इसको हम अवॉइड नहीं कर सकते हैं।
कैसा एरर है ये देखेंगे कि these are the errors ये इंट्रोड्यूस होती है अगर हमने सब अच्छा, अब सेटिंग भी अच्छा किया, इंस्ट्रूमेंटल एरर भी नहीं है कुछ, या हम भी लेते समय एक्यूरेट रीडिंग ले रहे हैं, ठीक है, यानी पर्सनल एरर भी हमने निकाल दी, इंस्ट्रूमेंटल एरर भी निकाल दी, और जो सेटिंग की वजह से है that is error due to imperfection, ये सब है, हमने बहुत सावधानी से सब कर रहे हैं, बट फिर भी एरर आ रहा है तो it is cause due to change in experimental conditions. यानी अगर टेम्परेचर चेंज हो रहा है, बाहर कुछ टेम्परेचर, अब रूम टेम्परेचर पे था, अब एकदम से टेम्परेचर चेंज हो रहा है, या प्रेशर चेंज हो रहा है, प्रेशर चेंज इन गैस और फ्लक्चुएशन हो रहा है वोल्टेज में, तो while experiment is being perform are called random error. यानी हो सकता है आप कोई ओहम्स लॉ यानी कोई भी इलेक्ट्रिसिटी का एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और आपने सब खबरदारी ली है और आप अच्छे से रीडिंग ले रहे हो, बट क्या हो गया कि एकदम से वहाँ पे वोल्टेज फ्लक्चुएशन हो रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, यानी we say that this error can not be eliminated, उसको हम एलिमिनेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है, वो एकदम से फ्लक्चुएशन चालू हो गए वोल्टेज का, हम कुछ भी नहीं कर सकेंगे, ठीक है। तो ये एरर कैसी है, ये एरिया एरर जो है एकदम से आने वाली एरर है, और this error which are cause due to minute change in experimental condition, कौन से कौन से temperature, pressure change in gas और फ्लक्चुएशन इन वोल्टेज, तो इसकी वजह से जो चेंजेस होती है, जो एरर आती है उसको क्या बोलेंगे फिर, that error is known as random errors, ठीक है। They can be positive भी हो सकती है और निगेटिव भी हो सकती है, ठीक है। This type of errors can positive और निगेटिव एरर्स। और ये एलिमिनेट कैसे होगी, they are not eliminated completely, उसको एलिमिनेट नहीं कर सकते। जैसे पर्सनल एरर में हम हो, हम अब कंसंट्रेशन से रीडिंग लेकर उसको एलिमिनेट कर सकते हैं, या इम्परफेक्शन में हम अच्छे से सेटिंग करेंगे एक्सपेरिमेंटल सेटअप का और उसको एलिमिनेट करेंगे। इंस्ट्रूमेंटल एरर यानी फॉल्टी इंस्ट्रूमेंट है तो हम नया वाला लेकर करेंगे, ठीक है, हम सब कर सकते हैं। बट अगर ये जो, ये जो रैंडम एरर है इसको can not be eliminate completely but can be minimise by taking multiple of observations and calculating their mean. फिर हम क्या करेंगे, वही वही ऑब्जर्वेशंस चार पांच बार लेंगे। सपोज हम चार रीडिंग्स ले रहे हैं उसको, फिर हम क्या करेंगे, वो चारों रीडिंग्स का हम क्या निकालेंगे, मीन निकालेंगे, ठीक है, मीन निकाल के उसको कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो this type of error can not be minimise but taking multiple of observations and calculating their mean. उसको क्या कैसा हैंडल कर सकते हैं, फिर मिनिमाइज कर सकते हैं कि बहुत सारे उसके रीडिंग लेना है और फिर उसका मीन निकालना है।
समझ में आया ये? These are the type, this is the type of random errors. ठीक है, तो यहाँ पे हमारे टाइप्स ऑफ एरर्स कंप्लीट हो जाते हैं। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में क्या करेंगे कि हाँ, हाँ ये minimise effect of systematic errors ये रह गया कि सिस्टमेटिक एरर को मिनिमाइज कैसे किया जाता है। तो एक तो उसका करेक्ट इंस्ट्रूमेंट लो, ठीक है, फर्स्ट है by using correct instrument, second है by following proper experimental procedure, proper experimental procedure follow करो, and removing personal error, personal error को रिमूव करो। These are the methods to minimise effect of systematic errors. ठीक है, समझ में आया? तो आज यहाँ पे हमारे types of errors, systematic and random errors आज हमने देखे, वो कंप्लीट हो गए हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम एस्टिमेशन ऑफ एरर्स देखेंगे, यानी एरर्स को कैसे कैलकुलेट किया जाता है तो उसको हम uh, देखेंगे। ठीक है, तो आज के दिन यहाँ पे रुक जाते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए bye, have a good day, thank you.